नमस्कार। तो आखिरकार अमेठी की सीट से भी सस्पेंस खत्म हो गया है। गांधी परिवार की परंपरागत सीट कही जाने वाली अमेठी से इस बार राहुल गांधी चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, जबकि सोनिया गांधी के राज्यसभा जाने से खाली हुई raebareli से राहुल गांधी चुनाव मैदान में उतर चुके हैं। अमेठी से अब कांग्रेस के दिग्गज नेता गांधी परिवार के करीबी किशोरीलाल शर्मा चुनाव मैदान में हैं। पिछले दिनों सियासी गलियारों में और मीडिया में सब जगह इस बात को लेकर एक लंबी बहस छिड़ी छिड़ी हुई थी कि क्या राहुल गांधी अमेठी छोड़ देंगे। स्मृति ईरानी भी हर मंच से राहुल गांधी को चुनौतियां दे रही थी। कल तक कोई कह रहा था कि राहुल गांधी अमेठी आ रहे हैं, कोई कह रहा था राहुल गांधी अमेठी का रण छोड़ रहे हैं, लेकिन राजनीति के जानकारों का मानना है कि राहुल गांधी ने रण नहीं छोड़ा है, बल्कि UP इलेक्शन के लिए जोरदार किलेबंदी करने में वे जुटे हुए हैं। अमेठी और रायबरेली सीट पर चुनाव लड़ने की घोषणा में देरी को कांग्रेसी नेता बड़ी रणनीति का हिस्सा बता रहे हैं। नामांकन की आखिरी तारीख से ठीक पहले अमेठी और रायबरेली पर कांग्रेस ने अपने पत्ते अब खोले हैं। बीजेपी ने काफी समय से अपने रणनीतिकारों को यह पता करने में लगा रखा था कि आखिर कांग्रेस की इन दोनों सीटों पर या UP को लेकर क्या रणनीति चल रही है, लेकिन बीजेपी यह पता नहीं कर पाई कि आखिर कांग्रेस क्या प्लान कर रही है। उधर चर्चा अब यह है कि शायद वायनाड से प्रियंका वाड्रा यानी प्रियंका गांधी चुनाव लड़ सकती हैं, लेकिन संभवतः आज के हालातों में प्रियंका गांधी का कैडर बहुत बढ़ गया है। प्रियंका बीजेपी की योजनाओं, शीर्ष नेतृत्व के बयानों पर जमकर पलटवार करती नजर आई हैं और बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व को कटघरे में भी खड़ा करती नजर आई हैं। प्रियंका के भाषणों में इंदिरा गांधी जैसा अनुभव, तीखे तेवरों की झलक नजर आती है, जिसकी आज कांग्रेस को खास जरूरत है। ऐसे में वे चुनाव लड़ती हैं तो एक लोकसभा तक ही सीमित रह जाती हैं, ऐसा माना जा रहा है। हालांकि अभी भी प्रियंका गांधी के चुनाव लड़ने को लेकर संशय बरकरार है। खास बात जो देखने वाली है वो यह है कि अमेठी में किशोरीलाल शर्मा के नाम की घोषणा के बाद पूरा गांधी परिवार अमेठी पहुंचा। राहुल गांधी के साथ उनकी मां सोनिया गांधी थी, प्रियंका गांधी के साथ उनके पति रॉबर्ट वाड्रा थे और राहुल गांधी को रायबरेली से पर्चा भराने सब पहुंचे। वैसे अमेठी में तैयारियां जोरदार चल रही हैं। यहां पिछली बार राहुल गांधी स्मृति ईरानी से पचास हज़ार वोटों से हारे थे, लेकिन जनता परिवर्तन की भी बात कह रही है तो स्मृति ईरानी ने भी अमेठी में रहकर अपना एक बड़ा समर्थक वर्ग तैयार किया है, जो स्मृति के कामों की तारीफों में जमकर कशीरे गढ़ता नजर आता है। लेकिन स्थानीय लोगों में महंगाई और बेरोजगारी की नाराजगी भी साफ तौर पर देखी जा सकती है। खैर, अब अमेठी में स्मृति ईरानी के सामने किशोरी लाल शर्मा आ गए हैं। उनका पार्टी के साथ ही स्थानीय राजनीति में अच्छा कद है।
माना जाता है कि अमेठी और रायबरेली दोनों ही सीटों का प्रबंधन किशोरीलाल शर्मा ही देखते रहे हैं। उधर सोनिया गांधी के राज्यसभा में जाने से रायबरेली के लोग मायूस थे। कहा जा रहा था कि राहुल गांधी चुनाव नहीं लड़ेंगे और यह भी चर्चा थी कि गांधी परिवार के अलावा यहां से कोई चुनाव लड़ता है तो निश्चित तौर पर हारेगा। लेकिन अब राहुल गांधी यहां से चुनाव मैदान में हैं और चर्चा है कि राहुल गांधी यहां से मजबूती से चुनाव जीतेंगे। तो कहीं ना कहीं बीजेपी की उन बातों और दावों पर विराम लग गया है कि गांधी परिवार ने यूपी छोड़ दिया है। ना तो उन्होंने यूपी छोड़ा है और ना ही अपनी सीटें, बस अमेठी से एक प्रयोग किया है, क्योंकि देखा जा रहा था कि स्मृति ईरानी राहुल गांधी के बारे में हर मंच से बयानबाजी करके खुद को पीएम मोदी स्तर का नेता प्रेजेंट कर रही थी, चाहे सदन के भीतर हो या बाहर। स्मृति राहुल गांधी पर बयानबाजी करने में पीछे नहीं हटती थी। ये कहना है पूरे विपक्ष का, कांग्रेसी नेताओं का। लोकसभा में फ्लाइंग किस वाले मामले को तूल देकर भी वे काफी चर्चाओं में आ गई थी। तो अमेठी और रायबरेली पर कांग्रेस के निर्णय को लेकर अब चर्चा है कि इसका असर जो बचे हुए पांच चरण हैं लोकसभा चुनाव के, उनके चुनावों पर देखने को मिलेगा और साथ ही यूपी के चुनावों पर भी। खासतौर से कांग्रेस नेताओं का दावा है कि पार्टी के वफादार नेता के के शर्मा के साथ ही राहुल गांधी चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे भी। वैसे यह फैसला तो चार जून को होगा चुनाव परिणाम के साथ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।